दोस्तो आज हम बात करेंगे ITER के बारे में International Thermonuclear Experimental Reactor यह मानो इतिहास का सबसे जटिल पर्योजना है जिसे 2010 में शुरू किया गया था जी हाँ दोस्तो यह जो तस्वीर देख रहे हैं यह टोका मैक का है तो दोस्तो क्यों नहीं इस चैनल को सबस्क्राइब लाइक और शेयर करें जैसा कि आप कर चुके होंगे Nuclear Fusion और Nuclear Fusion के बारे में आप आउगत होंगे जी हाँ दोस्तो Fusion is joining together of a small atomic nuclei to form large one which release energy जब दो छोटे atomic nuclei को जोडते हैं तब एक बड़ा nuclei पराप्त होता है जिसे energy निकलता है यही घटना सूर्ज में घटती है Fusion process में जब positivity charge part के एक दुसरे को repel करते हैं और यदि वहाँ पर 100 million degree Celsius से भी ज़्यादा टाप परजेंट हो तो यह atom के electron break होकर एक सूप के रूप में बदलता है इसे plasma कहते हैं यह plasma gas की तरह थी ना उसके पास shape है और न वोलो यानि जस्ट लाइक गैस की तरह सूरज से ज्यादा उर्जा पैदा करने के इस project में 7 दे सम्मिली थे जिसमें एक भारत भी है सेस, अमरीका, जापान, चीन, फ्रांस और रूस भी है भारत का इस project में 9 से 10 प्रतिसत की हिसेदारी है इस mega project में भारत का किरदार अहम हो जाता है जब वह cryo state बनाता है यह तस्वीर cryo state की है दोस्तों भारत ने इस project के लिए cryo state का निर्मान सूरत में किया cryo state को larsen and turbo company ने बनाया है रियक्टर में जब बहुत ज़्यादा गर्मी पैदा होगी तब उसे ठंडा करने के लिए एक विशाल डिफिजरेटर के विशक्ता होगी इसी को cryo state का वजन करीब 3850 टन है इससे स्वक्ष सस्ती प्रचूर उर्जा लंबे समय तक प्राप्त होगी जमीन पर सूरत से भी ज़्यादा उर्जा पैदा करने के इस प्रोजेक्ट का नाम ITER है यह प्रोजेक्ट फ्रांस के कारदर्शे शहर में चल रहा है अगर यह कुशलता के साथ सफल रहा और कार्ज करने लगा तो लग भग 15 क्रोड डिगरी सेल्सेस तापमान पैदा करेगा जो कि सुर्ज की कोर से 10 गुना ज्यादा होगा दोस्तों इस प्रोजेक्ट को 5 यर एसेमली फेज में पहुचाया जा चुका है और उमीद है कि 2024 से 2030 तक प्लाज्मा उत्पन हो जाएगा और जिसके उत्पन होने के बाद ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ेगा और काम करेगा आई होप सो ये वीडियो आपको पसंदो